और कॉंग्रेस उमिद्वार सुरेंदर पवार ने आराइन टीवी से बात्चित करते हुए क्या कुछ कहा सोनीपत से हैं सुरेंदर पवार आये सुनते हैं विधान सभा चुनाओ को लेकर नामांकन का आज आखरी दिन है और इस समय हम सोनीपत में हैं सोनीपत से कॉंग्रेस ने सुरेंदर पवार को अपना प्रत्यासी बनाया है इसमें नामंकन करके बाहर निकले सुरेंदर जी किस तरीके की स्थीदी देखते हैं इस चुनाव को लेकर सोनीपत सिटी के अंदर सोनीपत की जंता बदला हो चाहती है और बहुत ही वहुमत से अम सोनीपत से चुनाव जीतेंगे लगातर बात साल से अप जंता के बीच हैं बीजेपी की सत्ता है बीजेपी के मंत्री सिटी से रहे है और बीजेपी 75 पार का नारा लेकर चलниц leven उसको कैसे रोख पाएंगे बीजेपिया जो पिजित्र पार का नारा है वो बिल्कुल ठीक है क्योंकि प्याज पिजित्र पार डोलर पिजित्र पार और डीजल और पेट्रोल पिजित्र पार उनका नारा बिल्कुल ठीक है और जानके पिजित्र पार उन्होंने जो पिजित्र पार का नारा दिया था वो किया हर्याना की जंता भी इनको विदान सवा में 15 से पार नहीं होने देगी यहां के मंत्री तो कहते हैं कि सोनीपत का पूरा विकास करा दिया सड़के बनवादी सीवरेज विछवादी रोधगार के साधन उपलब्द करवाए हैं यहां की मंत्री तो सुरू से ही जूट बोल कर रहा है आज आप भी पत्रकार है आप गुंते होंगे देखते होंगे हर अर सबसे मुद्ध में बरस्ठा चार का मुद्धा सोनीपत में विकास का मुद्धा सोनीपत में कानून physics क्मम शेकडों मुद्धे हैं जिनकी लिए आज जनता प्रेशान है और जनता इनकों अटाने का काम करेगी और सोनीपत से ही नहीं हरियाना में सभी सीटें जीत कर कोंगरे सरकार बनाएगी जो अभी मुदूदा उमिदवार हैं श्रेंदर पवार मुदूद थे जिन्नों ने कहा कि पिछले पात साल में सरकार ने हरियाना के अलावा सोनीपत में भी कोई ध्यान नहीं दिया और इन्हीं मुद्दों को लेकर वो जनता के बीच जा रहे हैं और जनता का प्यार भी उन् मिल रहा है और इस विधानसभा चुनाओं में सोनीपत सीट को वो जीत कर कॉंग्रेस की जोली में डालेंगे सोनीपत से कैमरमेन बलवान के साथ जैदी प्राठी आर नैंटीवी